सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को मिस ना करें। नमस्कार दोस्तों, ALKA SARDA चैनल में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि क्यों दिया माता सीता ने गाय, कौवे, फल्गु नदी और केतकी के फूल को श्राप। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, जब भगवान श्री राम अपने भाई लक्ष्मण और अपनी पत्नी सीता के साथ वनवास काट रहे थे तो अयोध्या के सभी निवासी इस बात से बहुत दुखी थे। राजा दशरथ राम लक्ष्मण के बिछड़ने का दर्द सहन नहीं कर सके और उनकी मृत्यु हो गई। इस खबर से भगवान राम, लक्ष्मण और माता सीता को बहुत दुख हुआ। उसके बाद भगवान श्री राम और लक्ष्मण ने जंगल में ही अपने पिता का पिंडदान करने का निश्चय किया। इसके लिए राम और लक्ष्मण दोनों जंगल में आवश्यक सामग्री इकट्ठा करने के लिए निकल गए। इधर पिंडदान का समय निकला जा रहा था। समय के महत्व को समझते हुए सीता ने अपने ससुर दशरथ का पिंडदान उसी समय करने का निश्चय किया, राम और लक्ष्मण के बिना। माता सीता ने पूरी विधि विधान के साथ इस पिंडदान को संपन्न किया। कुछ समय बाद जब राम और लक्ष्मण जंगल से लौटकर आए तो माता सीता ने उन्हें पूरी बात बताई कि उन्होंने समय पर पिंडदान किया है और ये भी बताया कि जब वो पिंडदान कर रही थी तो उस समय गाय, कौवा, फल्गु नदी और केतकी के फूल उपस्थित थे। श्री राम और लक्ष्मण को लगा कि माता सीता झूठ बोल रही हैं, बिना सामग्री के पिंडदान कैसे हो सकता है। इसके लिए राम ने सीता से प्रमाण मांगा। सीता ने कहा कि ये फल्गु नदी की रेत, केतकी के फूल, गाय, कौवा और वट वृक्ष मेरे द्वारा किए गए श्राद्ध कर्म की दुहाई दे सकते हैं, लेकिन फल्गु नदी, गाय, केतकी के फूल और कौवे ने, इन चारों ने इस बात से मुकर गए वो लोग। सिर्फ वट वृक्ष ने सही बात कही। तभी सीता जी ने दशरथ का ध्यान करके उनसे ही गवाही देने की प्रार्थना की। दशरथ जी ने सीता जी की प्रार्थना को स्वीकार करके कहा कि ये सही वक्त पर सीता ने मुझे पिंडदान किया है। जब माता सीता ने देखा कि भगवान राम और लक्ष्मण को उन पर संदेह है तो उन्हें बहुत दुख हुआ और वो रो, उनको रोते देख राजा दशरथ वहां उपस्थित हुए और उन्होंने राम और लक्ष्मण को बताया कि सच सीता सच बोल रही हैं
और उन्होंने मुझे पिंडदान दिया है। ऐसा कह के राजा दशरथ अदृश्य हो गए। राम और लक्ष्मण को जब सच का पता चला तो उन्हें बहुत दुख हुआ कि उन्होंने माता सीता को गलत समझा। दोनों ने माता सीता से माफ़ी मांगी और इस बात के लिए माता सीता ने दोनों को माफ़ कर दिया, लेकिन चारों को झूठ बोलने के कारण माता सीता को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने उन चारों को झूठ बोलने की सज़ा देते हुए आजीवन श्राप दे दिया।
गाय को ये श्राप दिया कि हर घर में उसकी पूजा होने के बाद भी उसको हमेशा लोगों का झूठा खाना पड़ेगा। कौवे को ये श्राप मिला कि उसका अकेले खाने से कभी पेट नहीं भरेगा और वो आकस्मिक मौत मरेगा। फल्गु नदी के लिए श्राप था कि पानी गिरने के बाद भी नदी ऊपर से हमेशा सूखी ही रहेगी और नदी के ऊपर पानी का बहाव कभी नहीं होगा। और केतकी
को श्राप दिया कि तुझे पूजा में कभी भी नहीं चढ़ाया जाएगा।
दोस्तों, रामायण में इस कहानी का जिक्र भी किया गया है और आप आज के समय में भी इन चारों पर माता सीता के श्राप के प्रभाव को देख सकते हैं। ये सारी बातें आज भी सच होती नजर आती हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक भी करिएगा और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लेकर आते रहेंगे। नमस्कार।